आज हम puff बनाने के सीखेंगे, puff बनता है कैसे उसके बारे में बात करेंगे डीपली। puff बनाने के लिए हमें तीन सेक्शन करना होता है, टॉप ऑफ द हेड पे बॉक्स सेक्शन और साइड लॉक्स में लेफ्ट और राइट में दोनों तरफ। अभी आप देखिए मैं टॉप ऑफ द हेड पे बॉक्स सेक्शन बनाया हूँ, बिल्कुल स्क्वायर। अब मैं साइड में सेक्शनिंग कर रहा हूँ। ये सेक्शन थोड़ा डायगनल होगा, हल्का डायगनल, डायगनल फॉरवर्ड होगा। हम डायगनल बैक नहीं जाएंगे, ना स्ट्रेट जाएंगे, फोरहेड की तरफ जाएंगे। ये तीन सेक्शन हो गया। अब हम यहाँ पे आधा आधा इंच का सेक्शन लेंगे बॉक्स सेक्शन में से। कहीं पे भी अगर हम बैक कॉमिंग करते हैं ना, किसी भी एरिया में या कोई हेयर स्टाइलिंग करने के लिए, तो हमें हाफ इंच का ही सेक्शन लेना होता है बैक कॉमिंग के लिए। अगर हम थिक सेक्शन लेंगे तो हमारा बैक कॉमिंग अच्छा नहीं होगा। कम से कम हाफ इंच होना चाहिए, कम से कम हाफ इंच। अब देखिए मैं यहाँ पे बैक कॉमिंग करने जा रहा हूँ बॉक्स सेक्शन में। जितना सुंदर सेक्शनिंग करेंगे उतना सुंदर बैक कॉमिंग होगा, जितना सुंदर बैक कॉमिंग होगा उतना सुंदर आपका puff बनेगा। बॉक्स सेक्शन में अगर हमें आधा आधा इंच उठाते हैं सेक्शन, तो दो सेक्शन हो, चार सेक्शन हो, पांच सेक्शन हो, छः सेक्शन हो, डिपेंड करता है कितना उसमें पार्टीशन होता है। उनमें दो दो इंच का बैक कॉमिंग करना है, कम से कम दो इंच, ढाई इंच, डेढ़ इंच, तीन इंच, जितना बैक कॉमिंग करेंगे उतना बाउंस आएगा। जैसे आप फ्रंट में पहुंचते हैं तो दो सेक्शन में बहुत माइल्ड सा करना है बैक कॉमिंग, सिर्फ स्कैल्प में करना है हाफ इंच। इससे हमारा puff काफ़ी नीट बनेगा, क्लीन बनेगा, सुंदर बनेगा। फ्रंट एरिया में जैसे अगर आप पहुंचते हैं ना, तो यहाँ पे सिर्फ रूट्स में हाफ इंच का करना है बैक कॉमिंग, बहुत ज़्यादा बैक कॉमिंग नहीं करना है। अगर आप फ्रंट में हेयर लाइन पे बैक कॉमिंग ज़्यादा कर देंगे तो आपका puff नीट नहीं बनेगा। यहाँ से बालों का फॉल ऊपर की तरफ जा रहा है, तो हम यहाँ पे सेक्शनिंग डायगनल निकालेंगे। बॉक्स सेक्शन में हमने स्ट्रेट निकाला था, लेकिन यहाँ पे हम डायगनल निकालेंगे। हमारा कोम भी डायगनल चलेगा, कोम भी डायगनल चलेगा। पहला सेक्शन हम दो इंच का करेंगे, दूसरा डाउन करेंगे, तीसरा भी डाउन करेंगे, चौथा भी डाउन करेंगे। यहाँ पे हम डाउन होंगे, लेकिन टॉप ऑफ द हेड पे डाउन नहीं हो रहे थे। देखिए इस तरफ मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो पहला सेक्शन हम बैक कॉमिंग करेंगे ना, यहाँ पे भी डायगोनल निकलेगा, उसमें हम दो इंच का करेंगे, दूसरे में डेढ़ इंच करेंगे, तीसरे में वन इंच करेंगे, चौथे में हाफ करेंगे। अगर हेयर लाइन आ गया है तब भी हम वहाँ पे हाफ इंच का करेंगे। हमेशा हमें ध्यान रखना है हेयर लाइन पे हाफ इंच का बैक कॉमिंग करना है। अब देखिए मैं इसको नीट कर रहा हूँ। सारे बाल आप अपने हैंड्स पे रखेंगे और नीट करेंगे। बैक में भी जो बाल आ रहा है ना, उनको भी हमें टेंगल फ्री करना है। इनके अंदर बैक कॉमिंग नहीं आना चाहिए और puff बनाने के बाद कहीं भी बैक कॉमिंग नज़र नहीं आना चाहिए। बैक कॉमिंग नज़र आएगा तो आपका puff नीट एंड क्लीन नहीं बनेगा। और जो puff की शेप होती है ना, वो भी हाफ मून की तरह बनाना होता है, स्क्वायर नहीं बनाना है, राउंड में बनाना, राउंड शेप में। अब देखिए मैं यहाँ बैक में पिन लगा रहा हूँ। यहाँ पे जो पिन लगाएंगे ना, लॉक लॉक करके लगाएंगे, क्रॉस में लगाएंगे। कम से कम छः पिन लगाना है। और बहुत थिक बाल है तो आठ पिन, बहुत कम बाल हैं तो चार पिन, बहुत ज़्यादा पिन नहीं लगाना है। अब देखिए इसकी शेप कितना क्लीन दिख रहा है और शेप में भी दिख रहा है। हाफ मून बनाना है हमें, हाफ मून, जो इसकी शेप होगी हाफ मून होगी। जो मैंने ये बनाया है puff, फ्रंट से देखेंगे तो भी नीट है, बैक से देखेंगे तो भी नीट है। मैं आप लोगों को बहुत तरीके का puff सिखाऊंगा। नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगा ना, उसमें मैं आपको बताऊंगा। प्लीज़ आगे किसी को सीखना है तो शेयर करें।